नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल पे दोस्तों आज हम डिसकस करेंगे उस वैपन सिस्टम को जो कि पाकिस्तान को मिल सकता है और इंडिया के लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है और कैसे इंडिया इससे बच सकता है तो आज जिसी पर डिसकस करेंगे चलिए दोस् दोस्तो अभी अर्मेनिया और अजर्बैजान के बीच में युद्ध हुआ था और इसके अंदर पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से अर्मेनियन एर फोर्स उनके एर डिफेंस सिस्टम आर्टिलरी गन टैंक सभी को डेस्ट्रोई कर दिया और इसके पीछे सबसे बड़ कारण था तुर्की के द्वारा अजर्बैजान को दिया गया TB2 बायरेक्टर ड्रोन और ये दोस्तो ड्रोन इतना खतरनाक था कि इसने सारे सिस्टम ही खतम कर दिये अर्मेनिया के और अब दोस्तो यही ड्रोन पाकिस्तान को भी मिल सकता है चाहे उसे तुर्की दे या ऐसा ही सिस्टम चाइना भी उसे अविलेबल करवा सकता है अगर हम अर्मेनिया के नुकसान की बात करें तो 185 T-72 टैंक 90 आर्मर्ड फाइटिंग वहिकल 182 आर्टिलरी पीस 73 मल्टीपल रोकेट लॉंचर 26 सरफेस टू एर मिसाइल सिस्टम और इसके इलावा दोस्तो इन सरफेस टू एर मिसाइल के अंदर S-300 सिस्टम भी शामिल था 14 रडार और जैमर और इसके इलावा एक सुखोई 25 वार प्लेन भी डेस्ट्रोई हो गया और और ये सारी बाते एनालिस्ट स्टीजन मिजर ने मिलिटरी अफेयर के अंदर लिखी है और दूसरी तरफ अगर अजर बही जान के नुकसान की बात करें तो वो इसका 16 ही था तो दोस्तो ये सारा काम किया तुर्की के बायरेक्टर TB2 ड्रोन में अगर इस ड्रोन की बात करें तो ये दोस्तो वन एट थी है वेट में यूएस के MQ-9 रीपर की तुलना में और 80 मिल पर आवर की स्पीड पे जाता है इसके इलावा दोस्तो इसके अंदर तुर्की का ही एक लेजर गैडिड मिसाइल लगा है जिसे M.A.M. यानि की तुर्किश स्मार्ट माइक्रो म्यूनिशन भी कहते हैं और ये एक मीडियम एल्टिट्यूड लोंग अंडूरेंस ड्रोन है और टैक्टिकल अन्मेंडेरियल capable है ये हर तरह की intelligence करने, surveillance, recognition इसके इलावा armed attack mission के लिए भी और इसके इलावा दोस्तो जब operation spring shield हुआ था सीरिया के अंदर उस समय भी इस drone को deploy किया गया था और इसने दोस्तो रशिया के पंट सीर missile defense system के खिलाफ बहुत ही अच्छी maneuverability का परदर्शन करते हुए उसे destroy कर दिया system active भी था यानि कि वो इसे detect नहीं कर पाया चूंकि दोस्तो तुरकी NATO member है तो इसे दोस्तो US, Germany, Israel और Canada से बहुत अच्छे drone system मिलते रहे हैं लेकिन जैसे ही दोस्तो इसने Middle East के अंदर अपनी power को बढ़ाना बंद किया तो इन सारी चीजों की supply से बंद हो गई उसके बाद से तुरकी ने अपने drone के उपर काम करना शुरू किया हालांकि ये वह पहले से ही कर रहा था लेकिन 2014 में बायरेक्टर का tactic block 2 आ गया सामने इसने दोस्तों continuous 24 गंटे 34 मिनट के लिए उडान भरी और ये भी 27,000 feet के altitude पे और उसके बाद 104 ऐसे armed director drone तुरकिश armed forces को द पेचे गए हैं और अब दोस्तों इंडिया के लिए इससे risk कैसे है तो पहली बात यह है कि पाकिस्तान तुरकी का एक L.A. है बहुत ही अच्छे relation है और तुरकी भी इंडिया के खिलाफ ही बयान देता है इंडिया के खिलाफ चलता है तो ऐसे में वो पाकिस्तान को ये इंडिया के साथ बैलन्स रखने की कोशिश करता है तो ऐसे में ये पका ही हो जाएगा कि पाकिस्तान इस ड्रोन को खरीदेगा ही खरीदेगा और दोस्तों इस ड्रोन का छोटा साइज होना ही बताया जाता है कि ये जल्दी से पकड़ में नहीं आता प्रीडेटर और MQ-9 ड्रोन की तुलना में और इसके इलावा दोस्तों लो एल्टीट्यूड पे फ्लाई करने के कारण इसे एर डिफेंस सिस्टम के द्वारा नहीं पकड़ा जा सका ये बात रश्या ने भी मानी है तो दोस्तों अब बात आती है कि इंडिया इसका मुकाबला कैसे करेगा इंड बदलने का फैसला किया है इसके इलावा अमेरिका से भी 30 गारजियन ड्रोन खरीदने का भी जल्द ही डिसीजन लिया जा सकता है इसके इलावा हमारे रुस्तम 2 ड्रोन के उपर भी काफी अच्छा काम चल रहा है और इसकी अभी एक सफल फ्लाइट भी हुई है और इस साल क अगर कोई ऐसी situation आती है तो इस्राइल हमेशा ही तैयार रहता है इंडिया को अपनी कोई भी जरूरत के हिसाब से उसके उपर खरा उतरने के लिए ऐसा कारगिल युद के दोरान भी देखा है और अभी अमेरिका हमारा LI है तो हमें दोस्तो हाथो आत अमेरिका के भी ड्रोन अ हो सकता है तन्यावाद जैहिन